Hello everyone, express JS के फुल कोर्स के लिए आप हमारी वेबसाइट feelfreetocode.in पे विजिट कर सकते हैं, जहां पे आपको बहुत ही कम कीमत में एक्सप्रेस जेएस का पूरा कोर्स मिल जाएगा, जहां पे हमने स्क्रैच से एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया हुआ है, एक एपीआई क्रिएट किया हुआ है यूजिंग एक्सप्रेस जेएस। JWT के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है। तो सारी चीज़ें जो कि एक एपीआई बनाने के लिए ज़रूरत है वो सारी चीज़ें मैंने उसमें बताई हुई हैं। आइए समझते हैं कि JWT क्या होता है। नाउ बात करेंगे JWT की। ठीक है, किसी भी वेब एप्लीकेशन में या कोई भी आप एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हो उसमें जो ऑथेंटिकेशन होता है या ऑथराइजेशन होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी एप्लीकेशन का। तो उसके लिए हमको ज़रूरत होती है एक इनक्रिप्टेड टोकन यूज़ करने की, जिसको हम यूज़ करेंगे उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए JWT का। ठीक है, JWT, JWT का मतलब है जेसॉन, जेसॉन वेब टोकन। ठीक है, जेसॉन वेब टोकन। तो ये जेसॉन वेब टोकन क्या है और इसकी ज़रूरत क्या है वो हम देख लेते हैं। तो जब भी कोई वेब एप्लीकेशन हम क्रिएट करते हैं, आपने अगर किसी भी एप्लीकेशन पे काम किया होगा तो क्या होता है कि अगर ये यहाँ पर सर्वर रखा हुआ है, अब यहाँ पर ये है क्लाइंट। ठीक है, क्लाइंट ने एक रिक्वेस्ट सेंड किया, इसने क्या किया, लॉगिन किया, इसने अपना ईमेल और पासवर्ड दिया सर्वर को, सर्वर ने इसको वैलिडेट किया, अगर ये ईमेल पासवर्ड सही था तो इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन क्लाइंट को वापस सेंड कर दिया। ठीक है, अब इस यूज़र ने अगेन रिक्वेस्ट सेंड किया कि मान लीजिए कोई ई कॉमर्स एप्लीकेशन है और उस ई कॉमर्स एप्लीकेशन में इस यूज़र को अपने ऑर्डर्स देखने हैं। ठीक है, तो इसे अपने ऑर्डर्स देखने हैं तो ये अगेन रिक्वेस्ट सेंड करेगा सर्वर को। अब सर्वर को ये नहीं पता कि जो यूज़र है उसने जिसने रिक्वेस्ट सेंड की है जो कह रहा है कि मुझे मेरे ऑर्डर्स दिखाओ, तो अब सर्वर को ये पता होना चाहिए कि आप कौन हो। ठीक है, तो हम आपको मतलब कुछ तो पता होना चाहिए कि आप कौन हो, तब तो मैं आपके जो ऑर्डर्स हैं उसको सर्च करके लाऊंगा और आपको दिखाऊंगा। तो आपकी कोई आइडेंटिटी नहीं है अभी। ठीक है, तो आइडेंटिटी यहाँ पर बनाए रखने के लिए कि आप जब हर बार रिक्वेस्ट सेंड करो तो अपनी एक आइडेंटिटी मुझे दो कि आप कौन हो, तो उस हिसाब से मैं आपका जो डेटा है वो आपको दिखाऊंगा। ठीक है, मेरे पास हंड्रेड यूज़र्स हैं, उसमें से किसी एक यूज़र ने मुझे रिक्वेस्ट सेंड किया कि मेरे ऑर्डर्स मुझे दिखाओ, तो सर्वर को कैसे पता चलेगा कि आप कौन हो। ठीक है, अगर मुझे पता चल जाए कि आपका ईमेल एड्रेस ये है या फिर आपकी जो यूज़र आईडी है एक यूनिक यूज़र आईडी वन है, तो मैं डेटाबेस में सर्च करूंगा और डेटाबेस से कहूँगा कि जिसका यूज़र आईडी वन है उसके सारे ऑर्डर्स मुझे दिखाओ और उसको दे दो। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये है कि ना तो मुझे उसका यूज़र आईडी पता है ना तो ईमेल पता है। तो हर एक रिक्वेस्ट में क्लाइंट ये ईमेल आईडी या फिर यूज़र आईडी या फिर कोई इनक्रिप्टेड की, जब मैंने लॉगिन किया तो सर्वर मुझे कोई एक यूनिक की मुझे वापस कर दे और वो यूनिक की मैं हर बार रिक्वेस्ट जब सेंड करूँ सर्वर को तो मैं वापस से सर्वर को वो की सेंड करूँगा, जिससे वो सर्वर पहचान जाएगा मुझे कि मैं कौन हूँ। ठीक है, अगेन उसको मैं देख बताता हूँ आपको। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ, ये क्लाइंट है, ये यहाँ पर सर्वर है। क्लाइंट ने लॉगिन किया, अपना ईमेल और पासवर्ड दिया।
अब ईमेल पासवर्ड दिया, इस टाइम तो उसने ईमेल पासवर्ड दे दिया तो मैंने वैलिडेट कर लिया कि आप कौन हो। अब नेक्स्ट टाइम अगर आप फिर से रिक्वेस्ट सेंड कर रहे हैं ऑर्डर्स के लिए, तो क्या हर बार आप अपना ईमेल पासवर्ड दोगे? तो ऐसा नहीं है, हर बार आप ईमेल पासवर्ड नहीं दोगे। इस टाइम पे मैं क्या करूँगा कि आपने जो ईमेल पासवर्ड फर्स्ट टाइम दिया था लॉगिन करते टाइम, तो उस ईमेल पासवर्ड से मैं आपको चेक कर लूँगा कि आप कौन हो, और उसके बेसिस पे एक यूनिक एक टोकन जनरेट करूँगा, एक टोकन, ठीक है। इस टोकन में क्या होगा, इस टोकन में आपसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन होगी जो सर्वर को बाद में काम आएगी, जैसे सर्वर आपको पहचान पाएगा कि ये टोकन है, मतलब मैं पहचान जाऊँगा कि आप कौन हो। तो ये टोकन मैं आपको वापस रिस्पॉन्स के साथ सेंड कर दूंगा। तो रिस्पॉन्स के साथ ये वाला जो टोकन है वो भी मैं सेंड करूँगा। अभी टोकन आपको मिल गया, आप इस टोकन को मतलब क्लाइंट, क्लाइंट इस टोकन को संभाल के रखेगा अपने पास, और नेक्स्ट टाइम जब कहेगा मुझे मेरे ऑर्डर्स दो, तो ये जो टोकन है ये इस रिक्वेस्ट के साथ ये टोकन सर्वर को मिलेगा। अभी टोकन जब सर्वर को मिल जाएगा तो टोकन के पास है सारी इन्फॉर्मेशन कि आप कौन हो। तो इस टोकन के बेसिस पे मैं वैलिडेट कर लूँगा कि जो आप हो, आपकी यूज़र आईडी है या फिर आपका ईमेल ये है, जो भी मेरे को रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है आपको पहचानने के लिए, मतलब क्लाइंट को पहचानने के लिए, वो सर्वर इस टोकन के साथ अटैच कर देगा और बाद में इस टोकन को रीड कर लेगा, ठीक है। अब टोकन को रीड किया, उसको पता चल गया आप कौन से यूज़र हो, आपके ऑर्डर्स निकाले और आपको रिस्पॉन्स में सेंड कर दिया, लेकिन इस रिस्पॉन्स के साथ उसने फिर से टोकन को सेंड नहीं किया, क्योंकि जो टोकन है आपको पहले सेंड कर चुका है, तो आप इस टोकन को संभाल के रखोगे। कब तक संभाल के रखोगे? जब तक कि आप लॉग आउट नहीं हो जाते। तो जब तक आप सर्वर के साथ कम्युनिकेट करोगे, मतलब कि क्लाइंट जब तक सर्वर के साथ कम्युनिकेट करेगा तब तक ये टोकन उसके पास संभाल कर रखना पड़ेगा। अगर मैं वेब एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ तो मैं उसको लोकल स्टोरेज में संभालूंगा, मोबाइल एप्लीकेशन की बात कर रहा हूँ तो उसमें भी लोकल स्टोरेज है, कहीं ना कहीं मैं संभाल के रखूँगा। और हर रिक्वेस्ट में ये जो टोकन है मैं सेंड करूँगा सर्वर को, और फिर सर्वर इस टोकन के बेसिस पे यूज़र को पहचानेगा कि कौन सा यूज़र, उसके बेसिस पे उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो देगा। तो यहाँ पर हम ऑथराइजेशन कैसे कर रहे हैं, मतलब ऑर्डर्स अगर चाहिए तो आप किसके ऑर्डर चाहिए। अगर आपको ऑर्डर चाहिए तो आपको एक टोकन चाहिए जो कि एक, एक, एक की है। मान लीजिए यहाँ पर एक लॉक है, उसका एक की है टोकन। जब तक आप टोकन नहीं दोगे तब तक आपको आपके ऑर्डर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पर ऑथेंटिकेशन कर रहे हैं टोकन की हेल्प से और ऑथराइजेशन करेंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं यहाँ पर JWT का। तो JWT क्या है वो देख लेते हैं। तो गूगल पे आएंगे और यहाँ पर हम सर्च करेंगे JWT। JWT में हम कुछ डेटा देते हैं और उस डेटा को ये इनक्रिप्ट करके हमको वापस रिटर्न कर देता है, और फिर उस वो डेटा हम केवल सर्वर पर रीड कर सकते हैं, ठीक है। रीड तो हम कहीं भी कर सकते हैं, उसकी भी एक मतलब यहाँ पे टेक्निक है, वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। ये आ गया है यहाँ पर JWT, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये JWT कैसे क्रिएट करना है, उसकी मेथड्स हैं सारी यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा डीबगर पे, तो ये आ गया यहाँ पर डीबगर। अब आप यहाँ पे देखो ये है इनकोडेड, ठीक है, ये इनकोडेड है। अब इसमें जो फर्स्ट पार्ट होता है, ये जो रेड में आपको लिखा हुआ है ये है हेडर, ठीक है, कौन सा एल्गोरिदम है, कौन सा टोकन टाइप है। ये जो आपको पर्पल कलर में दिख रहा है ये है पेलोड। पेलोड मतलब कि एक्चुअल डेटा। डेटा में क्या रखा है इनने, एक सब्जेक्ट रखा हुआ है, इसमें नेम रखा है यूज़र का, और ये रखा है स्टैंडर्ड जो टाइम है, ठीक, कब तक ये वैलिडेट रहेगा टोकन, उसका टाइम है। और ये जो ब्लू में आपको दिख रहा है ये है आपका सीक्रेट की, जो केवल सर्वर के पास होता है। अब इसमें एक खास बात ये है कि अब देखो ये जो डेटा मैंने यहाँ सेंड सेट किया है वो मैं यहाँ पे रीड कर पा रहा हूँ, पेलोड मैं यहाँ पे रीड कर सकता हूँ, ठीक है। तो पेलोड मैं यहाँ रीड कर सकता हूँ तो फिर ये टोकन तो यहाँ पे क्या हुआ, लीक हो गया, टोकन का जो डेटा है वो तो लीक हो गया। तो यहाँ पर सिक्योरिटी कैसी, इसमें सिक्योरिटी ऐसी कि अगर मैं इस डेटा को चेंज करना चाहता हूँ, अगर मैंने यहाँ पर ऐड किया इसका नाम, मैं नेम इसका चेंज करूँगा, जैसे ही मैंने इसको चेंज किया, ठीक है, मैंने इसका डेटा चेंज कर दिया, तो अभी आप देखो पेलोड तो चला गया लेकिन जो टोकन है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। इसको चेंज करने वाला ये जो है, ठीक है, मैं डेटा चेंज करना चाहता हूँ, मैंने जो जॉन डुओ लिखा हुआ है इसका मैं नाम चेंज कर देता हूँ, मैंने कहा वीरेंद्र। तो अभी आप देखोगे केवल डेटा चेंज नहीं हुआ, ये जो टोकन है ये भी चेंज हो गया, पूरा टोकन यहाँ पे चेंज हो जाता है। अगेन आप देखिए मैं दूसरा नाम टाइप करता हूँ, मैंने यहाँ पर कहा, ये देखोगे मैंने जैसे ही कोई दूसरा नाम टाइप किया तो पूरा टोकन यहाँ पर चेंज हो गया। तो जो उसका वेरीफाइड सिग्नेचर है, ये जो सिग्नेचर था ये भी चेंज हो गया है। तो क्योंकि सिग्नेचर चेंज हो गया है तो अब ये सर्वर जो है जब इसको वेरीफाई करेगा तो अब ये इसको लेने से मना कर देगा क्योंकि इसका जो सिग्नेचर है वो चेंज हो गया, मतलब पूरा टोकन चेंज हो गया। तो जो उसका पेलोड है वो हम उसको रीड तो कर सकते हैं लेकिन हम उसको चेंज नहीं कर सकते, और अगर चेंज नहीं कर सकते तो फिर कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है। तो ये जो टोकन है हम सेंड करते हैं क्लाइंट को और क्लाइंट वापस से भेजता है हमको वापस। अगर बीच में कोई इसको पढ़ लेता है, कोई इसको हैक कर लेता है, हमारा टोकन पढ़ लेता है, तो टोकन को रीड करने से उसको कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि हम इसमें कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन सेव नहीं करेंगे जो कि सेंसिटिव है, जैसे कि पासवर्ड, क्रेडिट कार्ड नंबर्स, ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे। इसमें हम वो इन्फॉर्मेशन रखेंगे जिससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, किसी और मिल भी गई इन्फॉर्मेशन तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कि यूज़र का आईडी, यूज़र का आईडी अगर हम इसमें रख दिए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो सर्वर के काम की चीज़ है, ठीक है। तो हमेशा पेलोड में ऐसी चीज़ रखेंगे जो कि लीक भी हो जाए तो कोई फ़र्क ना पड़े, ठीक है। उससे केवल सर्वर को बस पहचानने में मदद मिल जाए कि आप कौन हो, यूज़र की आइडेंटिटी पता चल जाए। तो ये तो रहा जस्ट थ्योरेटिकल पार्ट, देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि इसको कैसे टोकन को जनरेट कैसे करते हैं, ये डेटा हम, ये इस डेटा की हेल्प से हम टोकन कैसे बनाते हैं और फिर इस टोकन को अगेन डिक्रिप्ट करके हम वापस से ये डेटा कैसे निकाल सकते हैं उससे, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।